माता शेल पुत्री की आयू में व्रिद्धी होने लगी तारकासुर इतना आवेशित और अधीर हो गया कि वो स्वयम अब हिमाले परवत की ओर बढ़ चला अन्ध होगा आज उस शक्ति का वसंत रितु में चैत्र मास की नवनी तिती को म्रिग शिरा नक्षत्र में अर्ध रात्री के समय माता आदी शक्ति का जन्म हुआ माय अधिष्टात्री हे मा माता शेल पुत्री के जन की दिव्य कथगा श्रावण कर हम क्रतार्थ हो गए गोड़ेश जी अनन्त है माता शेल पुत्री और उनकी महिमा माता की नौरूपों की उपासना करने पर जीवन के सभी मिथ्या भाव मिच जाते हैं साधक मोह माया से मुक्त होकर संसार का परित्याग कर पर मात्मा में समाहित होने के लिए तत्पर हो जाता है माता शेल पुत्री को प्रसन करने के लिए साधक को किस प्रकार साधना करनी चाहिए नवरात्री के प्रथम दिवस पर साधक अपने रीड के मूल परिस्थित मूलाधार चक्र पर अपना ध्यान केंद्रित कर माता की उपासना आरंभ करते हैं मूलाधार चक्र के आधिपति प्रथम पूजिक कनेश जी और माता शैल पुत्री की पूजा से ही हम इस चक्र को जागरत कर सकते हैं और इस प्रकार नवरात्री के प्रथम दिवस से ही साधक की योग साधना भी आरंभ होती है महराज माता सरला अब आप भी अपने नेत्रों को बंद कर अब शैल पुत्री नमा हूँ अब शैल पुत्री नमा हूँ शांती अपार शांती सभी चिंताओं से परे अनुपम अनूठी सुखमय शांती का अनुभा हुआ मुझे नवरात्री के प्रथम दिवस पर माता शैल पुत्री की कृपा से आप दोनों के साथ हम सभी की भक्ती और योग की यात्रा आरंभ हो गई क्या हुआ माता सरल आपके स्विचार में खोगे यही पुत्र हो अथवा पुत्री मातो अपनी संतान को समान इसनेह देती उनमें कोई भेदभाव नहीं करती किन्तु माता आधी शक्ति को पुत्री रूप में प्राप्त करना यह जो परम सौभाग्य माता मैना और महराज हिमावन को प्राप्त हुआ यह तो उनके अद्भुत पुण्य संचय का ही परिणाम था सत्य है पुत्री के माता पिता बनने का सुख तो बहुत बड़ा सौभाग्य है आप सर्वथा उकित कह रही है माता स्त्री तो स्वयम शक्ती की ही प्रतिक है वो स्त्री जो पहले पुत्री के रूप में जन्म लेती है किन्तू पुत्री प्राप्त करना सहज नहीं उन्हें प्राप्त करने के लिए देवी मैना और हिमावन को अत्यacies ति कठोड़ तब करने पड़े प्रत्ये कंज्या में तो स्वयम माता आधी शक्ती का ही वास होता है। अनेकोपुन्य संचित होने के पश्चात ही एक पुत्री का जन्म होता है। और ये स्वयम में एक बहुत बड़ा सौभाग्य है। मैं तुम्हारी पुत्री बनकर तुम्हारी मनोकामना अवश्य पून करूंगे। इसलिए हम कन्या पूजन भी करते हैं। जिनकी परिवार में कन्याएं जन्म लेती हैं, वो अत्यंत सौभाग्य शाली होते हैं। क्योंकि उन पर स्वयम माता की कृपा द्रिष्टी जो होती है। पुत्री को जन्म देकर उसके माता पिता बनना तो स्वयम एक महान पून्य है। अब आईए आज की आर्थी संपन्न कर ले। जग जननी जै जै मा जग जननी जै जै। भय हारिनी भवतारिनी भव भामिनी जै जै मा जग जननी जै जै। जग जननी जै जै मा जग जननी जै जै। भय हारिनी भवतारिनी भव भामिनी जै जै। मातासरला, महराज दिवदास कल भोर में नवरात्री के दृत्ये दिवस पर हम माता के दृत्ये रूप के कथा जानेंगे मा वहां अकेली है उनकी पेड़ा विचलित कर रही है मुझे गनेश तुम्हारी अधीरता का अभास है मुझे गनेश भाईया हमने अभी मा के नवरूपों की पूजा आरंभ की है हमारे मनोरत के सिद्ध होने में पूजा की संपूर्ण अवदी शेश है अभी भाईया क्योंकि वहां मा सर्वधा अकेली है पिता श्री की प्रतीक्षा कर रही है और वही मा के मंदर के बाहर रिशी जैगिश्वे ने पिता श्री की दर्शन के अभिलाशा में सोयम को अन्यजल से वन्चित रखा है माता की कथा के संपन्न होने तक रिशीवर का कुछ अहित हुआ तो अनार्थ हो जाएगा भाईया और उधर ज्याद नहीं दुर्गमा सुर्वेद माता को कहां स्थित कर उनके साथ कैसा दुर्विया भार कर रहा होगा इतना ही नहीं पिताश्री मंदार पर्वत परी स्थित है अपने उस वचन के कारण काशी लोटने में असमर्थ है जो उन्होंने राजा दिवुदास को दिया था महादेव काशी में मात्र एक ही राजा रह सकता है फिर वो काशी राजा आप है अध्वा मैं और यदि राजा बनने का करतब मुझे पालन करना है तो आपको काशी छोड़कर जाना होगा महादेव तो आप ही बताईए भाईया ऐसी इस थिती में मैं अशान्त और अधीर कैसे ना हो तुम सर्वत्हा उचित कह रहे हो गणिश समय के साथ पड़ता है हमारी जिसमें अब एक एक पला सैनी हो रहा है किन्तु गणेश हमें ये भी स्मरण रखना चाहिए कि संसार में जो कुछ भी होता है वो मां की इच्छा के अनुसारी होता है और वो भी एई चाहती है कि हम सभी नवरात्री के व्रत रखें उनका पूजन करें और मां के इच्छा के पूर्ती हम पूर्ण अनिष्ठा और संपूर्ण भक्ती भाव से करेंगे क्योंकि जब और कोई मार्ग नहीं सोच था तो भक्ती में डूप कर ही अपना करता विनिभाना चाहिए क्योंकि मां अपने भक्तों को कभी निराश नहीं करती गडेश उचित है भाईया मा ही इन सभी संकटों का निदान करेंगी मैं तो अब बड़ी उच्छुकता से कल भोर की प्रतिक्षा कर रहा हूँ मा की कथा जब तक संपन्य नहीं होगी तब तक महराज देवोदास नहीं समझ सकेंगे कि उनसे कैसी अनिष्टकारी भूल हो गई है मा कल रातरी में मैं बहुत व्याकुल और अधीर था किन्तु आज भोर में आपके दर्शन पाकर एक नवीन उर्जा प्राप्त हुए है अब आपके दूती ये रूप मा ब्रह्मचार ने की कथा करने का समय आ गया है हमें आशिरवात दीजे मा कि हम आपके नौ रूपों की कथा भली भाती कह सकें जिसे राजा दिवोदास अपने भूल समझ कर उसे सुधार सकें पुत्र गणेश, पुत्र कार्तिके, तुम्हारे मुख से उत्सर्जित मेरी कथा का श्रवन कर राजा दिवोदास और देवी सरला को ही नहीं, संसार को भी बहुत कुछ सीखने का अफसर प्राप्त होगा गुनेश ची, कृतेश ची, नवरात्री के दित्य दिवस का कन्या पूजन, पून विधी विधान से संपन्य हो गया अब हम माता के नौ स्वरूपों के अगले रूप में जाने की यात्रा का वर्णन सुनने के लिए अति उत्सुख है माता सरला, आपने सर्वता उचित शब्दों का प्रयोग किया, माता की यात्रा किन्तु माता, आपके मन में कुछ विचार है, वो कही है न मैं माता की लीला का रहस्य समझने में कहा समर्थ हूँ? किन्तु कल रात्री में मैं माता, शेल पुत्री स्वरूप की कथा का विचार कर रही थी तो मुझे प्रतीत हुआ कि माता की यात्रा तो किसी भी स्त्री की ही यात्रा के समान है। नवरात्री के द्वुतिय दिवस पर हम माता के ब्रह्म चारनी रूप की पूजा करते हैं। ब्रह्म क्या है? इस प्रश्न का उत्तर है वेदस्त्वम तपो ब्रह्म। अर्थात वेद, तत्व और तप ही अंतिम सत्य परम ब्रह्म हैं। और चारनी का अर्थ है अर्चिना करने वाली। अर्थात वो जो तप और ज्ञान के माध्यम से अंतिम सत्य की साधना करती है। माता आदी शक्ति का ये रूप अत्यन्त भव्य है और पोर्ण रूप से जोतिर मय है। गुरेश जी, माता अपने सोरूप में कैसा प्रत्यक्ष रूप धारन करती है। माता ब्रह्म चारनी एक श्वेत वस्त्र से स्वयम को सुशोभित करती है। उनके दाए हाथ में जबकी माला और बाए हाथ में कमंडल स्थित होता है। अब मैं आपको माता ब्रह्म चारनी की कथा सुनाता हूँ। अपने माता पिता के अपार लाड दुलार में माता शेल पुत्री की आयू में वृद्धी होने लगी। माता मैना और राजा हिमावन अपने लाडली पुत्री को उचित संसकार प्रदान कर रहे थे। इसलिए वो अत्यंत सुशील और सर्वगुण संपन्न थी। किन्तु वो नटकट भी थी। राजभवन में उनकी बाल्यवस्था अत्यंत सुखमय और सुन्दर थी। यद्यपी तारका सुर ने जिस प्रकार पूर्व में उनके अंत हेतु अट्टा सुर को भेजा था। उसी प्रकार इस अवधी में भी वो अनेकों असुरों को निरंतर भेजता रहा। किन्तु वो असुर सब्त रिश्यों द्वारा स्थापित रक्षा कवच को नहीं भेज सके। और माता इन सभी आक्रमणों से पूर्णता सुरक्षित और अन्भिग्य थी। लोटा क्यों नहीं अट्टा सुर अभी तक। महाराज, ऐसी सूचना प्राप्थ हुई है कि अट्टा सुरका अन्थ हो गया। अन्थ हो गया। अट्टा सुरका। तो फिर प्रतीक्षा को कर रहे हैं हम। अन्य असुरों को भेजो अभी। जाओ। अंत कर दो शक्ति का। जिसने उस राजभवन को अपना निवास बनाया है। जाओ। तारका सुर भयंकर से भयंकर असुरों को भेजता गया। और एक एकर उन सभी असुरों का अंत होता गया। अंतिता तारका सुर इतना आवेशित और अधीर हो गया कि वो स्वयम अब हिमालय परवत की ओर बढ़ चला। अब स्वम देखता हूं मैं कौन है यह माया विशक्ति जिसमें मेरे अनेकों असुरों को शती पहुंचाई है। पुत्री पार्वती दो, पक्डो इसका नदुक्को अरे वाह, आती उत्तम पुत्री पार्वती अंत होगा, आज उस शक्ती का जो मेरे काल को जन देने ही तू जन्मी है अब ही मिटा दूगा, मैं उसे बढ़ने नहीं दूगा ये संकत ये दुष्टार का सुर्तों यहां पर पहुंच के, कहिए राजा हिमामंत के राजभावन पहुंच कर, कही कोई अनर्थ नहीं करते हैं निष्चिंत रहिए देवराजिंत, अब वहां कोई और अनर्थ नहीं होगा नारायनम, गदा जक्षम, गोविंडम, कीविभाजनम, भुवर्धन उत्थरम, देवं, भूधरम, भुवनिष्वरम कहा गया ये राजभावन? मुझे दिखाई क्यों नहीं दे रहा? श्री हरी नारायन ने अपनी विश्णु माया के प्रभाव से महाराज हिमावन के राजभवन को अद्रिश्य कर दिया और इसी कारण वो तार का सुर उसे ढूनने में असमर्थ हो गया जब ठक गया तो अंतता वो निराश होकर लौट गया और देखते ही देखते माता शेल पुत्री सोला वर्ष की आयू पर पहुँच गई अब आएगा ख्रीडा का अनन मुझे पारवती को मैं सहिम कंदुक से सताओंगी देखना पारवती पारवती कहा हो तुम पारवती पारवती कहा हो सकी जया और विजया कितने भी प्रयास कर लो इस ख्रीडा में मुझे नहीं परास्ट कर सकोगी पारवती कहा हो तुम पारवती विजया तुम उस दिशा में जाके ढूड़ो मैं इस दिशा में जाते हूँ ठीक है पारवती पार्वती, कहां हो तुम पार्वती? पार्वती, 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 कहां चलेगे? पार्वती विजया, पार्वती मिली? नहीं, तुम्हें मिली? पार्वती? पार्वती? तुम दोनों तो मुझे सताने चली थी ना? फिर क्या हुआ? पार्वती, आप तुम हमसे नहीं बचोगी पार्वती कहा है? पार्वती, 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 पार्वती पुच्टा? इश्वर की लीला अप्रम पार है किन्तु समय के चक्र का पालन करना वो भी नहीं भूलते पार्वती